लड़ रहा है तू, जगड़ रहा है तू, हर दिन अपने हलातों से, अपने विचारों से और अपने अंगिनत चिंताओं से वैसे तो जिन्दगी में ज्यादा नहीं है, लेकिन जितना भी है, उसे भीख होने का अंदर ही अंदर एक डर है मन तो जाने कितने ही चीजों का रखता है, लेकिन जहां पर इच्छाय पूरी करने के बीच में पैसा आता है, वहीं पर मन को मारना पड़ता है अगर घर पर कोई बीमार है, तो मन करता है कि इनकी अच्छी जगां इलाज कराएं, लेकिन हम चाह कर भी कुछ नहीं कर पाते हैं कहीं साधी में जाना होता है, तो पहले से ही चिंता होती है कि साधी में पहनेंगी क्या और अगर सेम कपड़े पहनेंगी, तो लोग क्या कहेंगी, लोग क्या सोचेंगी सर्म आती है, ऐसे में तकलीफ होता है, दिल में जब पापा को दिन भर काम करते देखते हैं तो वे खुद की इच्छाएं डबा लेते हैं, लेकिन पूरी कोशिश करते हैं कि हमारी जितनी भी इच्छाएं हैं वे पूरी कर सकें वे खुद साल भर 80 रुपय की स्लीपर चपल पहन कर लेंगे, तूट जाएगी तो सिलवा लेंगे लेकिन पूरी कोशिश करेंगे कि तुम सही चपल पहनो, मेरे दोस्त पूरी फैमली को चिंता होती है कि महीने खत्म होने वाली हैं, घर का किराया देना है मुझे पता है कि आप पोर हो रहे होंगे, लेकिन ऐसी लाइफ का क्या, जो अपने लाइफ को पांच मिनट ना दे सके मेरे भाई महनत करो, अपनी लाइफ बनाओ, क्योंकि आप ही अपने परिवार में एक हो जो अपने पूरे परिवार की लाइफ बना सकता है पूरे परिवार का नाम रोशन कर सकता है हाँ पता करो उस कारण को जो तुम्हें रोग रहा है और उन सारे कारणों को आज ही आज खत्म कर दो उगम के अंधेरे से बाहर निकल और मेहनत का तुफान पैदा कर मेहनत हर दिन कर, तंघर्स हर दिन कर और खुद पर विश्वास रख कि मैं ये कर सकता हूँ और मैं ये कर सकता हूँ और जंगर्स के बाद भी मेहनत का फल ना मिले तो धैरे रख और फिर से मेहनत कर और एक दिन ऐसा आएगा कि तुम्हारे नाम का सोर होगा और हाँ, क्या तुम तैयार हो? अगर हो तो कमेंट में यस लिखो और चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जड़ो अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए जाहें